सबसे पहले मा सरस्वती को मेरा नमन आप सभी का दिल से स्वागत करती हूँ और बहुत ही अच्छा मौका मेरे लिए रहा है शौरे जी को मैं धन्यवाद देती हूँ कि उन्होंने मुझे इंवाइट किया आने के लिए और मुझे बहुत ही खुशी हुई बच्चों से लेके बड़ों तक सभी को मैंने सुना है और बहुत ही अच्छा सबने बहुत ही प्रयास किया बहुत ही सुन्दर शब्दों में सबने अपनी वाणी का वर्णन किया है अपनी बातों का वर्णन किया है मैं भी दो लाइन बोलना चाहती हूँ जो हमारे देश के जवान हैं उनकी शहादत को हम लोग नहीं बोल सकते, अब भी अगर हम यहां बैठे हैं, खड़े हैं, बात कर रहे हैं, तो शहद वो ही हमें प्रोटेक्ट कर रहे हैं, जो हम यहां सब एक दुसरे के साथ नजर आ रहे हैं, तो दो लाइने में कहना चाहूंगे, देश से हैं प्यार तो हर पल यह कहना चाहिए, मैं रहूं या ना रहूं, भारत यह रहना चाहिए, सिलसिला ये बाद मेरे, यूही चलना चाहिए, मैं रहूं या ना रहूं, भारत ये रहना चाहिए, मेरी नस नस तार कर दो, और बना दो एक सितार, मेरी नस नस तार कर दो, और बना दो एक सितार, राग भारत मुझ पे छेड़ो, जन जन आओ बार बार, देश से ये प्रेम आँखों से चलकना चाहिए, मैं रहूं या ना रहूं, भारत ये रहना चाहिए, देश से है प्यार तो हर पल ये कहना चाहिए, मैं रहूं या ना रहूं, भारत ये रहना चाहिए, शत्रों से कह दो जरा, सीमा में रहना सीख ले, ये मेरा भारत अमर है, सत्य कहना सीख ले, भक्त की इस शक्त को बड़कर दिखाना चाहिए, मैं रहूं या ना रहूं, भारत ये रहना चाहिए, देश से है प्यार तो हर पल ये कहना चाहिए, मैं रहूं या ना रहूं, भारत ये रहना चाहिए, मैं रहूं या ना रहूं, भारत ये रहना चाहिए, मैं रहूं या ना रहूं, भारत ये रहना चाहिए, बोलिए भारत माता की